आप उसे उसकी हैसियत के हिसाब से गिफ्ट दें, अपनी हैसियत के हिसाब से नहीं दें, फ्लीज ट्राइट को अंडर्स्टैंड इस चीज़ को समयने ही कोशिश करें, उसकी हैसियत के हिसाब से गिफ्ट दें, अपनी हैसियत के हिसाब से गिफ्ट दें Unixxu cumiцam ye comuns as firebrand ad yesáz जते हैं आप ? आप कहते हैं उसे ? अरे अंकल को लड़के के एतने नंबर आई है यह लड़की के नंबर आई है आप एक बाहत सुनिए हमानदारी से कभी अकेरे बैठके सूछिए क्या आपके भाई उस सब आपके बराबर हैं? और अगर आप नीचे आप बाकी उपर हैं, तो भी आप अपने पर question डालिए, तो हर एक आदमी की काम करने का, हर एक आदमी का मेंट को बोला न, टेस्ट करते हैं, तो mental status, capability status, इस सारी चीज़े टेस्ट मेंगती हैं, डिफरेंट हैं, और अगर आप बच्चे बिचावर दस्त कि अपने dream थोप रहे हैं, तो गलब रहे हैं, अब इसका impact क्या आएगा, कि जब आप उस पर dream थोप दोगी, तो जो बन सकता है, वो भी dream है, मालो, एक बच्चा player बन सकता है, बहुत अच्छा खिलाडी बन सकता है, आप ने उसको थोप दिया, नहीं नहीं, तुझे तो IS ब मत करिए society से comparison, अगेर, हम दुनिया के लिए क्यों जी रहे हैं, इसलिए आप थोड़ा सा Google करेंगे अपने आपको धूणने के लिए, तो Google में आप देखेंगे, आप 133 index पे हैं, happiness index, जबकि सारे शास्तर, सारे वेद ही हैं, हिंदुस्तान में, 133, जोग होगे आपके लिए आप से पाकिस्तान ऊपर हैं, हम तो पाकिस्तान ऊपर की बाट लगाने में लगे रहे हैं, तो हमें aggression में रहना चाहिए, अपने आपको correct करना चाहिए, तो हमें comparison नहीं करना है, यह पांच का point close हो रहा है आपके लिए, और अगर यह वीडियो लंबा होगा, तो definitely मैं दो slide मे करिए, और यह जो parents है, उनको जुरूर share करिए, अब आते हैं, six point, तो six point is verbally abused statement, verbally abused statements are worried, ठीक है, उसमें क्या है problem, माल लो बच्चे ने बहुत मैनेद की और 85% नम चाहिए, अब आप integer, ठीक है, यह दोनों जग है applicable, एक्लस माइनस बहुत है, आप ने आप चुटते हैं उसको प्रेंस करने के जाएं, तो आप छुटते हैं उसको प्रेंस करने के जाएं, और 55% is a good milestone, please go ahead, maybe after some time you will touch 90 milestone, gradually you will grow, I'm with you. This kind of activity करने को जांगा बोलते हैं, ओ, तू तो पिलकुल गदाएं, तेरे टाइम में मेरे इत्रे नमबर तो थे थे, सर जी वो टाइमी अलग था, ये ठीम अलग है, और गत्ती से आप अगर पास ही होते थे, तो भी आप रोग जाड़ रहे हैं उसके, मैं तो गिर पढ़के यहां तक पोच गया, तू तो पता नहीं क्या करेगा, मैं तो फिर भी यह कमा पा रहा हूं, लेकिन तो पता नहीं क्या करेगा, बच्चा पूरा डीम और लाइप, और एक साल के बाद, ऐसे मेरे पास बहुत कैसी जाते हैं, बच्चे ने प्लस्टू में बहुत अच्छा परफॉर्म किया, इंजिनिंग में एडिमिशन हो गया, इंजिनिंग शोट दिया, सिरफ इन ही कुछ कारण हो के बाद, यह बहुत बड़ा ब्लेंडर करेंगे, वह अपने कैरियर को वहीं ब्लॉक करेंगे, और वहां से फिर हटाने में बहुत टाइम लगता है, थेरपी लगती है, शेशन लगते हैं, लंबा है सलगा टाइम है, आपकी इचा है, आप इमेजेटली इसको क्योर करें, यह लंबा है शेशन में जाना चाहिए, अब ही आगे सलते हैं, अगले पॉइंट पे, अगला प मम्मी को बटसर देखना है, फेस्बुक देखना है, बच्चा प्रशान करता है, चोटा बच्चा है, सोजा नहीं तो बहु आ जाएगा, वो बहु आ तक क्या है किसी को नहीं बथा, बच्चे के हवा संट, डर गया, बहु यह क्या चीज़िए हुए, अब क्या है, उसने ब माओ है, वो बैठ गया बच्चे के साथ, अब अंधेरा भी बढ़ देखेगा उसे, ठीक है, घोस्ट भी बढ़ देखेगा उसे, उसको हजचीद बहु देखेगा, और फिर वो बढ़ा हो जाएगा, और एक लेवल की उमर के बाद बढ़ा होने के बाद, उसको नए फोब् कभी हाइट से, कभी वाटर से, कभी पब्लिक फोबिया, तो इतने सारे फोबिया आपने सरफ एक बाउं से क्रेट कर दिये, बच्चे बटराई मन, फेस्बुक बात में देख लीजे, उसको टाइम दीजे, वो अनरजी उसकी बहुत हाई होती है, ऐसे पीक में होती है, तो ए बच्चे जब छोटे होते हैं, ज्यादा भी सोते हैं, वो जल्दी कर लेते हैं, conscious mind नहीं होता, वो old करना नहीं जानते, और फिर सो भी जाते हैं, तो आपको थोड़ी patience रखने की जोड़ता है, लेकिन अगर आपने patience नहीं रखी, then definitely, वो जो phobias हैं, सर चड़के बोलेंगी और फिर आप बड़े हो, जब बड़ा हो जाएगा फिर आप प्रिशान हो जाओ, यार यह तो सारे अदमी डरता रहता है, तो आए समना करें, अब आगे चलते हैं, अगले point पे, phobia आपको समझ आगे होगा, next point, which is false promises, यह हमें आदत है, ठीके, यह हमें बच्पन से यादत पड़ जाती है, तो सहने की और कहने की, तो false promise मत करें, false promise कहा है, बच्चे ने का, आप यह पुता चाहिए, खिक है, आप उसे समझाईए, घर छोटा है, नहीं आ सकता, कौन रखेगा, ट्राइल पर करके देखो, आप परिशान हो जाओगे, this kind of activity, आपने बोला, नहीं अग जाना है, बाहर खाना खूने जाना है, अब आपको लगा है, अभी नहीं जा सकते हैं, हो सकता है, financial issues हो, हो सकता है, विजी हो, कोई भी रिजन हो सकता है, क्योंकि यह तर confirm date, अगर आप punishedly afford कर सकते हैं, और अगर punishedly afford नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम उसको संद आईए, time अगर आपने उसको false commitment दिये, तो जब वो बड़ा होगा, आपकी कोई बात को value नहीं देगा, कहेगा मेरे माबाब पते ऐसे बोलते रहते हैं, ignorance mode में डाल देगा, थेक पेरेट्स की बात बतारों, उसने वो कहा एक बच्चे को कि यह थोड़ा स्वामान डून दो, उसने गा, हाँ हाँ डून दोंगा, तो रहे डून दोने, शाम कहा के पूचा, उने गा, जस्ट इग्नोर, जस्ट इग्नोर, तो इग्नोरेंस mode शुरू होजाए, तो ऐसा कभी नी गाना चाहिए, false commitment we should not do, clear? अब हम आगे चलते हैं, यह जो false commitment करने से क्या होता है, फिल्क लबल खतम हो जाता है, वो parental faith बिल्कुल खतम कर देगा, और बाहर चला जाता है, detachment process, child abuse and bullying, यह बड़ा dangerous है, और आज का society में बहुत ज़ादा है, इसमें आपको 100% protection के लिए महबाब को careless होना ही नहीं है, जब तक बच्चे का conscious mind डुल लेता, टीनेस होने के बाद उसको conscious mind को आपको समझाना है, टीनेस से पर आप समझाने सकते हैं, नहीं समझाएगा, ठीक है, good test, bad test, इससे ज़्यादा कुस नहीं बदा सकते हैं, अभी उसमें, तो आपको इस जी ज बहुत जड़ा close, फेज मतलब उसको बोलने की ज़रूत नहीं, please try to understand, लेकिर आपको इस तरह handle करना है कि उसको भी पतान लगें, और बच्चे को आप safety, अब आते हैं, bullying, bullying क्या है, bullying is a process, जहां पे बच्चे को कोई ने कोई उसकी weakness के उपर push करता है, pull करता है, उसकी काम confidence कता है, किसी test में अपीर होने से डरेगा, कहीं competition देने से डरेगा, final paper देने से डरेगा, these problems will start, और एक term के बाद उसको OZDK होने की chance भी बढ़ जाएगा, क्योंकि obsessive हो जाएगा वो किसी चीज के लिए, जिस चीज से उसको relaxation मिलेगा, तो bullying is very serious, आजको तो offense भी मान रहा है, school pick appetite हो रहे हैं, बट आपको इसको बिल्कुल seriously लेना है, अब bullying के टाइम में आप कुछ parents अशा बोलते हैं, अरे छोड़ ना यार मुझे कितनी बार लोग बोल देते थे, बैको तो कुछ नहीं हुआ, रे क्या हो या आपको नहीं हुआ, हो सकता है आपके बास 10 भाई बेहन हो हो सकता है आपके बास relationship बच्ची हो, हो सकता हो सारे cousin हो, आज कल nuclear families हैं, आप बच्चे को motivate की बचाए, demotivate कर रहे हो, आप उसके सुनो, भशिश करो, धीरे धीरे उसको motivate करने की, प्लस वो environment को चेल कर, जो bullying कर रहा है उस बच्चे से मिलो, डाट नहीं दोख नहीं है, क्यों अगले point है, इन सब points के लिए अगर आपका कोई question हो specific, तो please send that question in the comment को, we will definitely reply, don't give the gifts, ये last point है, no point हो चुके है, don't give the gift, which are not required, अब आप बोलोगे ये, अगर से हो सकता है, which are not required, आज कल आप सब लोग करोना, करोना, करोना से डर रहे हो, आप वर्ड की अंदर कितनी death होई है, एक लाग संधे, दो लाग संधे, चेक कर लीज़े, जितनी death से होई है, इन से कई गुना ज्यादा death सिरफ excellence से होती है, आज आप पे बहुत सारे पैसे हैं, बच्चा अभी आपका ठारा साल का हुए, आपने महिंगी पाइक दे दी, का आप उड़ा रहा है, अरे आप नहीं तो value खत्ब करें इसके, आप उसे उसकी हैसियत के हिसाब से gift दे, अपनी हैसियत के हिसाब से नहीं दे, please try to understand, इस चीज़ को समयने ही कोशिश करें, उसकी हैसियत के हिसाब से gift दे, अपनी हैसियत के हिसाब से gift दे, नहीं तो road rash, accidents, these kind of स्टार्ट उसको वैल्यू खतम हो जाएगी कि करना क्या है और उसी वैल्यू की वैज़े से वो आपकी जो भी संपत्ती है जो भी आपके रिलिशन्शिप में उनको वैल्यू बन के लिए जब वो टीनेज में आ जाएगा वहां के बाद वो ग्रेजवरी यूथ होने तब ऐसा करें तो प्रीज डों डू दू दिस को कंट्रोल करें अपने इमोशन को जब अच्छी शब्दी साल का वजाएगा अपने आप उसको वैल्यू समझ में आएगी तो उसको पता लगे है मेरे ऐसे कई लोग आते हैं जो बहुत ही अच्छे वैल मानेटरी अच्छे लोग हैं लेकिन बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं प्लस्टू में फिल हो गया, टैंथ में फिल हो गया, कोई ग्रेजुएशन में जाकर रूख या अच्छा बना बच्चा आपने लगजरी दे दे उसके हाथ क्या करना चाहिए ये दस पॉइंट्स राम बान कीता है अगर इन दस पॉ पॉइंट्स को अपने फालू अभी तक नहीं किया है तो आज से शुरू कर दीजिए, कोई देर नहीं हो, जब जागो तब सबेरा क्यार आपको मेरा सर्फ सुजेशन है बाकी तो फालू आप करते हैं तो मैं यह आपको को सकता है कुछ चीजें मेरी आपको हार्ष लगें क्योंगी यह टुथ फेट पर बनी हुई है और सच्चा ही कहते हैं कड़ी हो तो इसको कड़ी गोनी समस्के खा जाई है ठीक है हम ज सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करें बहुत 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 धन्यवाद जल्दी भिलेंगे एक नए वीडियो के साथ फिर बलाकात होगी मैं सब्सक्राइब भार्गर फ्रॉम आवर ब्रेंग अबतने धन्यवाद झाल